हेलो फ्रेंट्स आज हम आपको पेंसल शेट वर्क में उल्लू बनाना बताने जा रहे हैं इस चित्र की नाप रहेगी 15 सेंटीमीटर हम अपने ब्लैक बोर्ड में बनाएंगे आप हमारे साथ अपने ड्राइंग शेट में बनाना इस टार्ट कीजिए चित्र की नाप के लिए देखें हम निसान ये बना लेंगे पूरा चित्र यहां तक बनके हमारा तयार होगा इसके आकरती बनाने के लिए देखें उल्लू के हम पहले उपर से आकरती निकालकर आपको दिखा रहे हैं इसके पहले हम चेहरे के आकरती आपको बनाकर दिखा रहे हैं इसके आपको बनाकर दिखा रहे हैं आपको बनाकर दिखा रहे हैं देखें आपको इस्टा की जो भी लाइन्स आएंगे हम उनको इसकर लेंगे देखें यहां से इस्टा की जो भी लाइन्स है हम उनकी हम उनको इरेज करके हटा देंगे इसके आखें बनाकर हम आपको दिखा रहे हैं इसका ही हमने बनाया हुआ है लुका यहीं से इसकी आखें जोड़ी बनाकर दिखा रहे हैं देखें देखें आखें इसकी में बनाई है हम इसकी आखें देखें बनाकर आपको पहले क्लियर करके आपको दिखा रहे हैं आपको अज़ा हुआ है अजुआ है अज़ा हुआ है अज़ा है अज़ा है इसकी अज़ा है गषा दिखा रहे है कि हमने बना दें लोगे हम यह पंख आपको बना कर दिखा रहे हैं सारे पंग में इसके कट्स बने रहते हैं इस तरह से बारिक से वह भी हम आपको बना कर दिखा रहे हैं यहीं से हम इसका पैर आपको बना कर दिखाएंगे लाइन्स को हम इरेज कर देंगे जो भी हमारी इस्टा की लाइन्स बनेंगी उनको हम इरेज कर देंगे हम इसके हमने पैर बना कर आपको दिखा रहे हैं इसका दूसरा पैर भी हम आपको बना कर दिखा रहे हैं इसमें इसके पैर के नाखुन बना दे रहे हैं यहां पर हम देखेंगे पैर के पास भी हम इस सेडिंग वर्क में इस तरह लाइन्स को हम भराबर से मिक्स कर देंगे देखेंगे उल्लू को भी हम कहीं पर बैठा हुआ टेहनी पर दिखा रहे हैं पेर के डाल पर उल्लू बैठा हुआ है यह देखें और यह सारी लाइन्स को हम क्लियर करते हुए इरेज कर रहा है देखे जिसमें शेडिंग वर्क में जो हमारी लाइन सिस्टा के बनी हुई थी उनको हम मिक्स कर देंगे यह हमारा आउल बनके त्यार हो गया है सारी लाइन्स को देखे हम डार करके आपको दिखा रहे हैं अलग के लाइन से उसमें कोई भी नहीं रहेंगी उपर से इसके पंखम बनाकर आपको दिखा दे रहे हैं अब कर देखें सारा शेडिंग वर्क में भी देखें हम इसमें हाटों के मतर से देखें मिक्स करते हुए जा रहे हैं पूरा हमारा शेडिंग वर्क में मिक्स हो जाएगा यह आउल भी अपर के हिस्से को भी हम मिक्स कर लेंगे आप इसके चैड़े के पास के हिस्से को थोड़ा सा हम डार्क कर देंगे यहां पेड़ेंग में हम इसकी कत्तिया निकाल कर पेड़ के दिखा रहें आपको पेड़ेंगी तेहनी में बेठाव़े हो लामारा इस तरह पिराई के हिराने पर्तिया निकाल के हम आपको दिखा रहें इसमें पूरी पत्यों को लाइन्स के द्वारा हमने क्लियर करके दिखाई हैं इसी तरह हमारी धर के भी पत्तियां हमारी लाइन्स के बारा हम क्लियर करके आपको दिखा रहे हों इस तरह हम क्लियर कर देंगे यह प्यों की टेहनी में हावल हमारा बैठा होगा है यह लाइन्स हमने प्योर में देदी है उनको शेडिंग बर्क में देखिए हमने मिक्स कर दिया है है । उसी तरह हमारा पूरा जहीं भी शेडिंग वर्क में हीं जाएगा इसलिए इसलिए इसका शेडिंग Mon Dad रेत किया है हम क्लियर करके आपको दिखा रहें नीचे इसके हिससेसे इसी तरह आप भी देंगे, पूरे चितर में हमारा शेडिंग वर्क है, तो मारा पूरा शेडिंग वर्क चितर में दिखाई देगा, यह देखे, उपर light, dark, light, dark, खमनेसं सेडिंग वर्क दिया हुआ है, इसी तरह इधर भी कर देंगे, light, dark, तक शेडिंग वर्ख हमारा जाएगा उल्लमें पैर के पास के हिस्से को भी हमारा शेडिंग वर्ख देखिये हम घर के आपको दिखा रहे हैं है अधो कि मदसे मैं पूरे चित्र में हमने शेडिंग वर्ख इसमें किया हुआ है यह हमारी पेड़ की पहनी है हमारे इसमें उल्लू बैठा हुआ है इसलिए इसमें हमने थोड़ा सा डार्पने शेडिंग वर्ख में दिखाया हुआ है यह पूरा चित्र यहां से यहां तक बनके त्यार हुआ है एक नाप से 15 सेंटी मेटर का उसे थोड़ा से चेहरी के पास भी हमने शेडिंग वर्ख कर दिया है देखिए यहां उपर हम लिख देंगे स्मृती चित्रन इसमृती चित्रन आज हमने आपको पेंसे शेडिवर्ख में उल्लू बनाना बताया है नहीं हम लिख देंगे उल्लू यह पूरा चित्र एक नाप से बनके त्यार हुआ है 15 सेंटी मीटर का अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को दबाए और ज्यादे ज्यादे इस वीडियो को शेयर करें जिसे इ करें करें